ओके, तो hello guys, my name is Sanjeev Pandey और स्वागत है आपका अपने प्यारे से चैनल में, खूबसूरत से चैनल में, JR Tutorials में। ओके, सो जैसा कि आपको पता है कि we have completed the first chapter which is nothing but rotational dynamics. Okay, rotational dynamics का चैप्टर पूरा कंप्लीट हो गया है। ओके, अब उसके इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस, ओके, उसके इंपॉर्टेंट जो भी न्यूमेरिकल रहेंगे वो हम लोग अलग से एक सेपरेट वीडियो बनाएंगे। ओके, अब हम लोग स्टार्ट करने वाले हैं next chapter which is nothing but a mechanical properties of fluid. तो आज हम लोग स्टार्ट करने वाले हैं हमारा ट्वेल्थ स्टैंडर्ड का next chapter which is nothing but a mechanical properties of fluid. देखो बहुत बेहतरीन चैप्टर है, यहां पे तुमको फ्लूइड की कहानी समझने मिलेगी। ओके, तो सबसे पहले स्टार्ट करते हैं, थोड़ा भी टाइम वेस्ट नहीं करेंगे। ओके, फटाफट अपना जो भी है, जो भी तुमको बुक पेन सब जो लेके बैठना बैठ जाओ, चिप्स विप्स सब लेके बैठ जाओ कि उठना ना पड़े। ओके, एक बार वीडियो चालू किया तो वीडियो पूरा एंड तक देखना है। ओके, चलो, so let us start with the topic that is mechanical properties of fluid. What is fluid कहानी आती है। ओके, क्वेश्चन आ रहा है ये क्वेश्चन मार्क कि क्या है fluid. Fluid is nothing but ऐसा चीज जो फ्लो हो सके। अब फ्लूइड बोला तो सबके दिमाग में पानी आता है, सबके दिमाग में ऑयल आता है, सबके दिमाग में लिक्विड आता है, बट जरूरी नहीं है कि लिक्विड ही फ्लूइड हो। Okay, air is also a fluid, वो भी फ्लो होता है, तो air is also a fluid. तो ऐसा कोई भी सब्सटेंस, ऐसा कोई भी चीज जो फ्लो हो सके, that is called fluid. Even solid can be a fluid in the molten form. अगर हम लोग बात करें मोल्टन आयरन की या फिर बात करें मोल्टन स्टील की, तो वो भी स्टील है, बट वो कैसा है, फ्लूइड है। क्यों? क्योंकि मोल्टन है, पिघला हुआ है, वो फ्लो हो रहा है। जैसे लावा, लावा भी फ्लो हो सकता है, यस और नो। ओके, तो फ्लूइड मतलब ऐसा सब्सटेंस जो फ्लो हो सके, बेसिक सिंपल मीनिंग है। ओके, अब यहां पे जो हम लोग फ्लूइड पढ़ने वाले हैं ना, that will be a ideal fluid. Okay, वो क्या होने वाला है, वो हमारा आइडियल फ्लूइड होने वाला है। ओके, आइडियल फ्लूइड की कहानी है, कुछ अजम्पशंस है, हमको वो अज्यूम करना पड़ेगा, फिर हमको कहानी समझ में आएगी। अगर हम लोग वो अज्यूम नहीं करेंगे ना, तो हमको आगे जाके बहुत क्वेश्चन अराइज होंगे कि ये क्यों हो रहा है, वो क्यों हो रहा है। ओके, तो इसलिए कुछ अजम्पशंस है, कुछ आइडियल फ्लूइड बना लिया है हम लोग ने। ओके, कुछ स्टैंडर्ड फ्लूइड बोल दो, वो बना लिया, उसके हिसाब से चलेंगे हम लोग। ओके, चलो, तो कहानी आ रही है, कहानी किस पे आ रही है, आइडियल फ्लूइड पे। तो what is ideal fluid? It is a incompressible fluid. It is a incompressible fluid, मतलब उसको कंप्रेस नहीं किया जा सकता। अब यहां पे क्वेश्चन आता है कि can air be a incompressible fluid? The answer is no. Air is a compressible fluid. Air is a compressible fluid. इसीलिए यहां पे ये चैप्टर में हम लोग कहीं पे एयर की कहानी सुनेंगे ही नहीं। एयर के लिए हमारे पास गैस के लिए, गैस के लिए अलग एक चैप्टर है, that is next chapter which is nothing but a kinetic theory of gases. Okay, यहां पे हम लोग इनकम्प्रेसिबल पढ़ेंगे। Incompressible is a liquid, liquid को कंप्रेस नहीं किया जा सकता। अमाउंट एक टाइम तक कंप्रेस होता है, बट ऐसा हम लोग एज्यूम कर लेंगे। These are the assumptions of ideal fluid. ये आइडियल फ्लूइड के अजम्पशंस हैं कि भाई वो कंप्रेस नहीं हो सकते। It is irrotational, मतलब जो फ्लूइड है वो रोटेट भी नहीं करेगा, जो फ्लूइड है वो रोटेट भी नहीं करने वाला। लाइक तुम लोग ने टैप खोला रहेगा कभी, नल का तुम लोग टैप खोलते हो तो पानी उड़ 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 कर कर गिरता है, देखा है ना, ऐसा पूरा पूरा मिक्स होकर गिरता है। तो हम लोग ऐसा एज्यूम करेंगे ना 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 एकदम स्मूथ पानी गिर रहा है, मतलब वो रोटेट नहीं हो रहा है। There will be no rotational motion present in the fluid of that particle, वो पार्टिकल का कोई भी रोटेशनल मोशन नहीं हो रहा होगा। These are the assumptions, again ऐसा होता है बट हम एज्यूम करेंगे कि आइडियल फ्लूइड में ऐसा नहीं होता। It is non viscous. Okay, अब मोस्ट हर एक फ्लूइड विस्कस है, हर एक फ्लूइड विस्कस है। विस्कस क्या होता है आगे हमारे पास प्रॉपर्टी है, पूरा पढ़ेंगे। Viscous is nothing but internal resistance. फिलहाल के लिए समझ लो, जो हमारा फ्लूइड होता है वो लेयर टू लेयर बटा होता है और हर एक लेयर के बीच में क्या होता है, there is a friction, there is a घर्षण, और वो जब ऐसा ऐसा रब होता है तो वो क्या होता है, वो एक दूसरे को अपोज करता है, मतलब एक लेयर दूसरे लेयर को अपोज करता है। इसीलिए इसीलिए विस्कोसिटी क्या होता है, क्या होता है, कैसे होता है, सारा चीज पढ़ेंगे। बट यहां पे ये समझो कि it is a non viscous, मतलब उसके अंदर कोई भी फ्रिक्शन, इंटरनल फ्रिक्शन नहीं होगा, लेयर के बीच में कहीं पे भी इंटरनल फ्रिक्शन नहीं होगा। Okay, that will be your ideal fluid. ऐसा होता नहीं है, वापस बता रहा हूं। ओके, इट्स वेलोसिटी is steady, मतलब अगर वो मोशन में है, अगर वो मोशन में है तो हर एक पॉइंट पे, हर एक पॉइंट पे अगर हम लोग वेलोसिटी मेजर करेंगे ना तो that will be steady, that will be constant, that will be a fixed value. Okay, so ये कुछ अजम्पशंस है, अगर हम लोग ये अजम्पशंस मान लेंगे ना तो कहानी बहुत सिंपल हो जाएगी। अजम्पशंस नहीं मानेंगे तो कहानी थोड़ी सी कंफ्यूजिंग रहेगी। हम लोग मान के चलेंगे, ये चीज मान के चलेंगे, ये होगा, ये होगा ही होगा, उसी को आइडियल फ्लूइड बोलेंगे। और आइडियल फ्लूइड ही यहां पे हम लोग पढ़ने वाले, याद रखना। आइडियल, अब बहुत लोग बोलते हैं कि ideal fluid is the water, water हाँ बोल सकते हो कि भाई उसका विस्कोसिटी सबसे कम है, ओके, बोल सकते हो कि हाँ वाटर लेके चलो, but water is the exact ideal fluid, ना ना ना, आइडियल फ्लूइड का एग्जांपल कहीं somehow is water correct, but water ही है उसका परफेक्ट एग्जांपल, ना ना। आइडियल फ्लूइड हमारा अजम्पशन है, हम अपने अजम्पशन से चल रहे हैं कि हम लोग एज्यूम कर ले कि ऐसा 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 नहीं होता, ओके, ऐसा ऐसा नहीं होता, हम ऐसा एज्यूम कर रहे हैं। अब वाटर के पास भी तो थोड़ी बहुत विस्कोसिटी है कि नहीं है, कम है बट है ना, तो वो आइडियल नहीं हुआ। तो water is not ideal fluid, याद रखना। आइडियल फ्लूइड हम एज्यूम करते कि ऐसा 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 होगा और तब जाके उसको हम लोग आइडियल फ्लूइड बोलेंगे। और ये चैप्टर में हमको मान के चलना है कि मेरा जो भी गिवन फ्लूइड होगा that will be a ideal fluid. Clear, बात समझ में आ गई एवरीवन? ओके, तो क्या पढ़ना है हम लोग को ये चैप्टर में, क्या पढ़ना है ये चैप्टर में अगर हम लोग देखने जाए तो हम लोग की दो कहानी है यहां पे। पहली कहानी है फ्लूइड एट रेस्ट, सेकंड कहानी है fluid in motion. Okay, fluid at rest and fluid in motion, मतलब हम लोग ये पूरे चैप्टर को दो पार्ट में डिवाइड कर देंगे। पहला पार्ट जब फ्लूइड रेस्ट पे हो, जब फ्लूइड रेस्ट पे होगा तो उसकी प्रॉपर्टी क्या-क्या होगी, वो क्या-क्या फिनोमिना शो करता है, ये सब सारा पढ़ेंगे।
जब फ्लूइड मोशन में होगा तो उसकी प्रॉपर्टी क्या क्या होगी, कुछ प्रॉपर्टीज चेंज होगी, कुछ फिनोमिना चेंज होंगे। ओके, बहुत बेहतरीन बेहतरीन फिनोमिना। देखो ये बहुत बेहतरीन है, ये तो है ही है, फ्लूइड, फ्लूइड रेस्ट पे है तो कहानी बहुत अलग है, बहुत बेहतरीन है, बट ये बहुत बेहतरीन है। यहां पे फ्लूइड पे मोशन आ जाता है और जैसे ही फ्लूइड में मोशन आ गया कहानी ऐसे बदलती है। ये दोनों में बहुत डिफरेंस याद रखना। ओके, इसको हम लोग बोलते हैं, इसको हम लोग बोलते हैं that is hydrostatic और इसको बोलते हैं हाइड्रोडायनेमिक्स। अगर, अगर फ्लूइड रेस्ट पे है, अगर फ्लूइड रेस्ट पे है और हम लोग उसका स्टडी कर रहे हैं तो उसको बोला जाता है hydrostatic. Hydro means the fluid और वाटर और स्टैटिक मतलब रेस्ट। ये है हाइड्रोडायनेमिक्स। ओके, मतलब क्या, again the water and the motion. Okay, जो फोर्स लग रहा है उसके ऊपर वो सारा बात करने वाले हैं यहाँ पे। बात समझ में आ गई everyone? Okay, so let us start with, let us start with topic. अब ये टॉपिक पढ़ने से पहले कुछ कुछ ऐसे टॉपिक है जो हमको ऑलरेडी पता होने चाहिए। जैसे एक बेसिक टर्म है जो ऑलरेडी तुम लोग ने नाइन्थ या टेंथ में पढ़ा होगा, इलेवेंथ में पढ़ा होगा। ओके, बट यहां हम लोग वापस क्लियर करेंगे, that is the pressure, that is the pressure. देखो प्रेशर अभी भी बहुत लोगों को कंफ्यूजन होता है कि प्रेशर क्या है, प्रेशर क्या है, अभी भी लोगों को बहुत कंफ्यूजन होता है। देखो बेसिकली क्या होता है कि अगर कोई ऑब्जेक्ट में या फिर किसी वेसल्स में अगर मैं पानी रख दूं, मान लो कि ये बॉटल है, अब ये बॉटल में पानी रखा हुआ है, अब ये पानी रेस्ट पोजीशन पे है, क्या है, रेस्ट पोजीशन पे। अब तुमको पता है कि पानी हमेशा फैलना चाहता है, पानी का ये बेसिक रूल है। पानी तुमको पता है कि तुम लोग जिस ऑब्जेक्ट में रखते हो उस ऑब्जेक्ट में वो उसका शेप ले लेता है। तो अगर इस बॉटल के अंदर मैं पानी भरूंगा तो पानी का एक बेसिक नियम है कि पानी फैलना चाहेगा। अब पानी अगर फैलना चाहेगा तो ये दीवार, ये जो वॉल है बॉटल के, ये उसको फैलने देंगे क्या? ना, ऑब्वियसली बात है, ये उसको रेजिस्ट करेंगे। इसका मतलब यह है कि वो जो पानी है इस बॉटल के अंदर वो इस वॉल पे, इस वॉल पे, इस वॉल पे कुछ तो लगा रहा होगा, and that is the pressure, and that is the pressure. इसका मतलब क्या है कि वो जो ये मान लो कि ये बॉटल है और ये लिक्विड है, अब ये लिक्विड, अब ये लिक्विड, अब ये लिक्विड क्या करेगा, इस वॉल पे एक नॉर्मल फोर्स लगाएगा। क्या करेगा, एक नॉर्मल फोर्स, परपेंडिकुलर फोर्स की कहानी आएगी यहां पे। ओके, अगर परपेंडिकुलर फोर्स नहीं है तो वो फिर प्रेशर की कहानी नहीं बनेगी। परपेंडिकुलर फोर्स वर्ड याद रखना। ओके, तो अगर यहां पे एक नॉर्मल फोर्स है, ये नॉर्मल फोर्स इसके ऊपर एग्जर्ट करेगा, तो what is pressure? Pressure is nothing but that normal force per unit area. Pressure is nothing but that normal force per unit area. ये है प्रेशर। ओके, यहां पे देखो, यहां पे लिखा हुआ है the normal force exerted by a rest fluid per unit surface area. मतलब ये जो, ये जो बॉटल के ऊपर, ये जो बॉटल के ऊपर वो फोर्स लगा रहा है ना, कितने यूनिट के ऊपर लगा रहा है, ये, ये, ये पूरे, ये सर, ये फेस पे लगा रहा है ना, तो ये फेस के ऊपर जो फोर्स लग रहा है that is called pressure, that force per unit is called pressure. और अब अगर हम लोग देखने जाए तो what is the basic unit of the pressure, तो ऐसा यूनिट अगर हम लोग देखने जाए, ऑलरेडी तुमको पता होगा, तो SI unit of pressure is nothing but ऊपर फोर्स है, फोर्स बोले तो न्यूटन, नीचे एरिया, एरिया बोले तो मीटर स्क्वायर। तो एसआई यूनिट क्या है? न्यूटन मीटर स्क्वायर, या फिर इसको लिखा जाता है, या फिर हम लोग इसको ही बोलते हैं पास्कल, या फिर इसको ही हम लोग क्या बोलते हैं? पास्कल। ओके, इसको ही हम लोग क्या बोलते हैं? पास्कल बोलते हैं। तो या फिर उसको न्यूटन पर मीटर स्क्वायर लिखो या फिर पास्कल लिखो, the meaning is same, the meaning is same. Okay, dimension क्या होगा, कौन बताएगा मुझे डायमेंशन? अगर कोई 11th का बंदा यहां पे देख रहा है तो डायमेंशन बता दो। अभी चालू है तुम लोग का यूनिट एंड मेजरमेंट चालू है, तो what will be the dimension for the pressure? Pressure का डायमेंशन क्या होगा? ऊपर देखो, ऊपर न्यूटन है, न्यूटन बोले तो फोर्स, बाय फोर्स का डायमेंशन हम लोग ने पढ़ा है कि नहीं पढ़ा है? फोर्स का dimension will be that is L one M one T minus two, ये माइनस टू है, हाँ टी माइनस टू है, T minus two. And what is नीचे मीटर स्क्वायर, मीटर स्क्वायर बोले तो एल टू, अब ये एल टू ऊपर जाएगा, that become L one minus two, that is L minus one M one T minus two. This is the dimension of pressure, this is the dimension of pressure. बात समझ में आ गया? ओके, यूनिट क्या होगा? यूनिट होगा न्यूटन पर मीटर स्क्वायर, और उसको अगर लिखना चाहो तो you can write in terms of pascal. अब एक और यूनिट होता है जो हम लोग बहुत ज्यादा यूज करते हैं, that is बार। अगर तुम लोग ने सुना रहेगा तो एक और यूनिट, वो एसआई यूनिट नहीं है, याद रखना, उसको हम लोग बड़े यूनिट के लिए यूज करते हैं, जब बहुत बड़ा वैल्यू आ जाए वहां पे हम लोग यूज करते हैं, तो that is बार। तो one bar is equals to ten raise to five newton per metre square, या फिर इसको ही पास्कल बोलना है तो पास्कल बोल लो, कोई प्रॉब्लम नहीं है, दोनों सेम चीज है, दोनों सेम चीज है। तो वन बार बराबर होता है ten raise to five newton per metre square के। कहानी समझ में आ गई एवरीवन? ओके, सिंपल सी कहानी है एकदम, बहुत बेहतरीन कहानी है। ओके, प्रेशर क्या होता है? Pressure is nothing but force upon area. कौन सा फोर्स? The perpendicular force. कौन सा एरिया भाई? जिस सरफेस पे लग रहा है, जिस सरफेस पे लग रहा है उसका एरिया। अब यहां पे ये जो पिन है इसके ऊपर कुछ प्रेशर लगा रही है, तो ये ये जो फोर्स लगा रही है कहां पे लगा रही है? ये सरफेस पे लगा रही है, तो वो सरफेस का एरिया। ओके, बात समझ में आ रहा है? अब यहां पे ध्यान देना, पूरा का पूरा हाथ कंसीडर करूंगा क्या? The answer is no. भाई वो फोर्स कहां पे लग रहा है वो कंसीडर होगा खाली। इसलिए तुम लोग देखो जितना छोटा एरिया होगा उतना ज्यादा प्रेशर ज्यादा होगा, उतना छोटा, जितना छोटा एरिया रखोगे उतना प्रेशर ज्यादा। जैसे सुई, अब अगर तुम लोग निडल देखोगे तो निडल का आगे का जो पिन होता है, देखो ये पिन बहुत पतला है, मतलब इसका एरिया बहुत कम होगा, एरिया कम होगा तो प्रेशर ज्यादा होगा। इसलिए देखो जो निडल होती है वो फटाक से हमारे बॉडी के अंदर घुस जाती है। सेम एज नाइफ, नाइफ बहुत पतला होता है, बहुत पतला होता है, उसका प्रेशर बहुत ज्यादा होगा, मतलब हल्का सा भी अगर तुम लोग उससे भाजी काटोगे तो भाजी कट जाएगी। So that is the reason behind, बहुत बड़ा काम करता है प्रेशर, प्रेशर का बहुत बड़ा रोल है। बात समझ में आ रही है? यहां पे हम लोग फ्लूइड प्रेशर की बात करेंगे कि भाई फ्लूइड कितना प्रेशर लगा रहा है। ओके एवरीवन, चलो सो नेक्स्ट अगर हम लोग बात करें तो नेक्स्ट है pressure due to the liquid column. Okay, अगर एक मान लो एक बीकर है, एक कंटेनर है, इस कंटेनर के अंदर मैंने रखा है पानी, हम लोग हर बार पानी ही इस्तेमाल करेंगे, मैंने बोला ना आइडियल फ्लूइड बोले तो पानी, बट वो एग्जैक्टली पानी होता है क्या? आंसर इज नो। ओके चलो, सो मान लो यहाँ पे पानी रखा हुआ है, ओके, आ, हरा कलर का पानी लेंगे हम लोग, हम लोग हम लोग ग्रीन कलर का पानी लेंगे, याद रखना पानी ब्लू होता है बट अपन एज्यूम करेंगे ग्रीन कलर, ग्रीन अच्छा होता है। चलो तो हरा कलर का पानी हो गया। अब यहाँ पे देखो, अब यहाँ पे देखो एल्गी है पानी के अंदर, कोई प्रॉब्लम वाली बात नहीं है, एल्गी रखा है पानी में। ओके, एल्गी पता है ना तुमको कि बायो हरा कलर, यस नो, ग्रीन कलर, तो एल्गी है इसके पास। ओके चलो, सो पानी एज्यूम कर लो और इमेजिन करो एक cylinder. Okay, so just consider, just consider, consider, consider a cylinder. हम लोग क्या करेंगे, एक सिलेंडर कंसीडर करेंगे, ओके, जिसका हाइट कितना होगा, जिसका हाइट कितना होगा, जिसका हाइट होगा h, height is h। Okay, ये इमेजिनरी सिलेंडर है, इमेजिन हुआ ये, ये हमारा अजम्पशन है कि यहां पे मैंने एच बनाया है। ओके, ये ये एक्चुअल में सिलेंडर प्रेजेंट नहीं है, मैंने उस लिक्विड, वो जो लिक्विड है वो लिक्विड के आजू बाजू एक इमेजिनरी सिलेंडर बना दिया है क्योंकि हमको प्रेशर कैलकुलेट करना है। ओके, मान लो उसका जो बेस एरिया है, with base area, with base area A, उसका बेस एरिया कितना है ए, ऐसा हम लोग मान लेते हैं। ओके, अब मुझे पूछा कि what will be the pressure due to this water column और ड्यू टू दिस जो भी लिक्विड है, मान लो ऑयल है तो ऑयल कॉलम, अगर वाटर है तो वाटर कॉलम, और तुमको पता है कि बेसिकली हम लोग हर बार एज्यूम करेंगे कि वाटर होगा, तो इस वाटर की वजह से, इस लिक्विड की वजह से कौन सा और कितना प्रेशर कहां लगेगा। ओके, सो कहानी देखो, कहानी देखो, हमको पता है व्हाट इज प्रेशर का formula, pressure is nothing but force upon area, हाँ है ना। अब यहां पे फोर्स किसकी वजह से लग रहा है, इसके वेट की वजह से, यस और नो। यहां पे जो फोर्स है वो क्या है, nothing but weight, nothing but weight of liquid column, हाँ या ना भाई, वो जो लिक्विड कॉलम है उसकी वजह से ही वेट लग रहा है, और मुझे पता है what is the weight, weight is nothing but mg, weight is nothing but mg। But अगर मैं तुमको बोलूं कि इतना मास कैलकुलेट करना है तो मास कैलकुलेट कर सकते हो क्या? ये कितना पानी होगा पता चलेगा क्या? ना ना ना, ये तो इमेजिनरी है ना, ये जो सिलेंडर है वो तो इमेजिन किया हुआ है। तो हम लोग क्या करेंगे, मास को सब्स्टिट्यूट करेंगे in terms of density and volume. Okay, देखो यहां पे जो मास है, that mass can be written as, that mass can be written as, वो मास को कैसे लिख सकते हैं, वो मास को हम लोग लिख सकते हैं कैसे, डेंसिटी, ये है डेंसिटी, याद रखना, density of liquid, density of liquid into volume. What is volume? Volume of that liquid column, volume of liquid column. मैं शॉर्ट में निपटा दे रहा हूं, ओके, तुम लोग मत शॉर्ट में निपटाना। तो volume of a liquid column, what is the density, उसको पकड़ लेते हैं रो, कीप एज इट इज। अगर मैं वॉल्यूम की बात करूं तो वॉल्यूम क्या होगा, nothing but the surface area into height, है या ना? वॉल्यूम क्या होगा, नथिंग बट ये सरफेस एरिया इंटू हाइट। तो what is surface area, A into height is H. तो मेरे को मास मिल गया। What is mass, mass is nothing but rho area into H. Substitute this mass here, ये फोर्स में मास पुट करो, देखो क्या मिलेगा। अगर ये मास उठा के फोर्स में पुट करूं तो क्या मिलेगा, F इज इक्वल्स टू, देखो m के जगह क्या आ जाएगा, m के जगह आ जाएगा रो ए एच इंटू जी। मेरे को फोर्स मिल गया। अब ये फोर्स को उठा के प्रेशर में फिट कर दो, तो अगर मैं सब्स्टिट्यूट करूंगा, मान लो इसको इक्वेशन नंबर वन दे देता हूं और इसको इक्वेशन नंबर टू दे देता हूं, ये वन और इसको टू दे देते हैं। तो अगर मैं वन और टू को देखूं, from one, from one and two, कहानी क्या मिलेगी देखो जरा, इस फोर्स को यहां पे चिपका दो, यहां पे उठा के लगा दो, क्या मिलेगा देखो, प्रेशर इज इक्वल्स टू क्या मिलेगा, rho A H G divide by area. The area, area get cancel, क्योंकि दोनों के दोनों सरफेस एरिया है और दोनों के दोनों सरफेस एरिया तो दोनों सेम एरिया होंगे, कैंसिल हो गए। क्या मिलेगा, pressure is equals to rho G H. This is the formula, okay, due to the liquid column. मतलब उस लिक्विड कॉलम की वजह से कितना प्रेशर लगेगा, इतना प्रेशर लगेगा। मतलब rho, rho is nothing but the density of that liquid, हम लोग ने कौन सी डेंसिटी इस्तेमाल की है, G is nothing but acceleration due to gravity and H is nothing but the height of the column, okay. अब ये मैटर नहीं करता कि उसका बेस एरिया कितना हो, ये मैटर नहीं करता उसका बेस एरिया कितना हो। यहां पे देखो, अगर मैं बात करूं, अगर मैं बात करूं कि आ, आ, लिक्विड कॉलम की, तो तुम लोग ने सुना रहेगा कि ओशन के अंदर अगर हम लोग इतने डेप्थ में रहे तो ज्यादा हमको ये लगेगा, और नीचे जितना जाते जाएंगे और बढ़ते जाएगा प्रेशर, और बढ़ते जाएगा। इसका मतलब क्या है, इसका मतलब यह है कि उसका जो डेप्थ है वो इंक्रीज हो रहा है। इसके बाद का जो टॉपिक है वो हम लोग वहां पे देखने वाले हैं, जब हम लोग पानी के अंदर डेप्थ में जाएंगे तब यही कहानी है। ये हाइट के जगह डी लिख दो बस, रो जी डी बन जाएगा, डेप्थ बन जाएगा वो। बात समझ आ रही कि नहीं समझ आ रही है? तो व्हाट इज प्रेशर का formula, rho is nothing but density, G is nothing but acceleration due to gravity and H is nothing but a height. इतना प्रेशर लगेगा, इतना प्रेशर लगेगा इस कॉलम की वजह से। बात समझ में आ गई सबको, एवरीवन? ओके पक्का? ओके चलो बहुत बढ़िया। ओके सो अगर आज का टॉपिक में तुमको कुछ डाउट है, देखो आज का टॉपिक हम लोग यहीं निपटाने वाले हैं, यहीं खत्म करने वाले, ओके, क्योंकि ज्यादा ये नहीं करेंगे। आज इंट्रोडक्शन वाला पार्ट था तो इंट्रोडक्शन में ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था, इसलिए मैंने ये करा दिया। तो आज का टॉपिक हम लोग यहीं पे पैकअप करेंगे। ओके, अगर वीडियो तुम लोगों को पसंद आ रहा है तो वीडियो को लाइक कर दो, अगर कुछ डाउट है तो मेरे को पूछ सकते हो, अगर डाउट है पर्सनली बात करना है तो you can DM me on Instagram. Instagram का मेरा आईडी है आई संजीव।
underscore Pandey. Okay, so यहां पे तुम कांटेक्ट कर सकते हो, डाउट पूछ सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है। ओके, सो अगर यहां तक वीडियो देख लिया तो वीडियो को लाइक करना है। ओके, चैनल में अगर फर्स्ट टाइम हो तो सब्सक्राइब कर, कर लेना। ओके, शेयर करना है, तुमको पता ही है। बात समझ में आ रहा है कि नहीं समझ में आ रहा है? ओके चलो, सो ये टॉपिक यहीं पे हम लोग एंड करते हैं, वीडियो यहीं पे एंड करते हैं। सो आज के लिए बस इतना ही, that's it for today, thank you so much.